ॐ सोमोदनु सोमा अवन्तु मासुः सोमो वीरः कर्मणेन ददातुः। यद विदद्वयमः सभेयं पितरः श्रवणयोमः। ॐ चंद्रमसे नमः। ॐ चंद्रमसे नमः। मित्रों नमस्कार, स्वागत है हमारे YouTube channel doctor H S Rawat, Facebook पे डॉक्टर एच एस रावत, मैं हूं आचार्य एच एस रावत। आज मैं आपको जानकारी दूंगा, आज से शाम को सात बज के चवालीस मिनट से मंगल का अपने ही नक्षत्र मृगशिरा में भ्रमण हो जाएगा और मृगशिरा नक्षत्र के दो चरण वृष राशि में और दो चरण मिथुन राशि में रहेंगे। मंगल का मृगशिरा नक्षत्र पर अठारह नक्षत्रों पर कैसा रहा ये मैंने जानकारी आपको दी। बाकी के नौ नक्षत्रों पर आज मैं आपको जानकारी दूंगा, लेकिन उससे पहले आपसे निवेदन करूंगा पूरी जानकारी आप सुनिएगा, अपने नक्षत्र का समाधान करिएगा, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन बेल को दबाइए और वीडियो को शेयर करिएगा। आपका जो भी नक्षत्र है उस नक्षत्र से जिस पर मंगल का मूवमेंट है उस नक्षत्र तक गिनो और गिरने पे जो नक्षत्र आए उस नक्षत्र का हमारे पार्ट ऑफ बॉडी के ऊपर प्रभाव रहता है। कल एक बहुत ही अच्छे ज्योतिषी कोटा के, तो उन्होंने प्रश्न किया था मेरे से पर्सनली कमेंट में कि गुरुदेव आपने तो बताया था कृतिका नक्षत्र सिर का होता है, यहां से शुरुआत करते हैं, अश्विनी भरणी को छोड़ के कृतिका, मृगशिरा, है ना, ऐसे बताया था, रोहिणी ऐसे पूछा था। तो वो जो नक्षत्र हैं वो सीरियल वाइज होते हैं यहाँ पर, जो इसका मैंने एक बार स्पीच एक सम्मेलन में दी थी। लेकिन ऋषि मंत्रेश्वर महाराज ने उन्होंने एक अलग कंसेप्ट निकाला है। उस कंसेप्ट को मैं आपको बताता हूं कि मृगशिरा नक्षत्र पर मंगल भ्रमण करेगा तो आपका जो नक्षत्र भ्रमण है, यानी ऐसे एक और दो नक्षत्र जैसे मान लो चेहरे पे आ गए, सत्ताईस अट्ठाईस कहीं पे गुदा पे आते हैं, कहीं नेत्रों पे आते हैं, कहीं पे आते हैं, तो उनकी एक कैलकुलेशन है वो आध्यात्मिक। उस कैलकुलेशन के आधार पर मैं आपको ये जानकारी दे रहा हूं। आज मैं मूल नक्षत्र से बात करूंगा कि मूल नक्षत्र से मृगशिरा नक्षत्र, मूल नक्षत्र वालों के लिए मृगशिरा नक्षत्र के ऊपर मंगल का मूवमेंट मूल वालों के लिए कैसा रहेगा, ये कंसेप्ट है। बाकी तो सभी ग्रह किसी न किसी नक्षत्र पर घूमते रहते हैं। जैसे अष्टक वर्ग में आपने देखा होगा कि आठ लगन को छोड़ करके सात ग्रह और अष्टक का एक एक नियम होता है कि उसमें कौन से भाव को वो मजबूत करते हैं। ऐसे ही हमारे सत्ताईस नक्षत्रों के ऊपर जब ये ग्रह घूमते हैं नौ की नौ, तो ये कहीं ना कहीं कोई प्रभाव डालते हैं। तो मूल नक्षत्र से मृगशिरा नक्षत्र तक गिनने पर चौदहवां बनता है और चौदहवां जो नक्षत्र होता है हमारे बाएं हाथ पर भ्रमण करता है। मंगल, मंगल का भ्रमण बाएं हाथ पर रहेगा और बायां हाथ निर्धनता देता है। तारा देखूं पांचवी बनती है, प्रत्यरी तारा है, तो अच्छा नहीं रहा ना। तो मूल नक्षत्र वालों के लिए मृगशिरा नक्षत्र पर आपका मृगशिरा नक्षत्र चौदहवें हिस्से पर आ रहा है, वहां अच्छा फल नहीं दे रहा है, आपको सावधानी बरतनी है। ओम चंद्रमसे नमः, ओम चंद्रमसे नमः, ओम चंद्रमसे नमः, ओम चंद्रमसे नमः। इसके दस हजार मंत्र कर लीजिएगा, चौवन दिन तक आपको बेनिफिट मिलेगा दस हजार मंत्र करने पर। दस हजार मंत्र आप तीन दिन में कर लें, पाँच दिन में कर लें, सात दिन में कर लें, कर सकते हैं इनको। और नहीं तो रोजाना कम से कम तीन माला आप रोज कर सकते हैं। पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र ये तेरहवां बनता है, ये भी हाथ के ऊपर है, उल्टे हाथ के ऊपर है। चौथी है तारा, तो चौथी तारा तो ठीक है। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र बारहवां पड़ता है, ये सूर्य का नक्षत्र है, यहाँ पर भी निर्धनता आ रही है और साथ में विपत्ति आ रही है। तो इसका मतलब मूल नक्षत्र और उत्तराषाढ़ा नक्षत्र, पांचवा और तीसरा, ये दो नक्षत्र बहुत भारी हैं। इनके ऊपर, इन नक्षत्र वालों के लिए मृगशिरा पर स्व स्व नक्षत्र के ऊपर मंगल का भ्रमण अच्छा नहीं है। चोट, एक्सीडेंट, दुर्घटना, धन का नुकसान। श्रवण नक्षत्र ये ग्यारहवां बनता है, ग्यारहवां नक्षत्र ये गोद में आता है, ये अच्छा है, गोद में किसी को खिलाते हो। श्रवण, धनिष्ठा और शतभिषा। श्रवण नक्षत्र चंद्रमा का हो गया, धनिष्ठा नक्षत्र मंगल का स्वराशि का हो गया, स्व नक्षत्र हो गया, शतभिषा राहु का हो गया। नौ दस ग्यारह ये गोदी में आ रहे हैं तीन नक्षत्र। तो श्रवण, धनिष्ठा और शतभिषा तीन नक्षत्र सुपरस्टार हैं, ये कह सकता हूं। ये नक्षत्रों के राजा हैं।
तीन नक्षत्र 27 नक्षत्रों के राजा हैं और इन नौ नक्षत्रों में तो तीन सबसे टॉप में हैं, क्योंकि ये नक्षत्र गोद पर भ्रमण कर रहे हैं। दोबारा सुन लें, अगर आपका श्रवण नक्षत्र है तो 24 दिन आपके लिए बहुत अच्छे हैं, धनिष्ठा नक्षत्र है तो 24 दिन आपके लिए बहुत अच्छे हैं, आज से यानी 16 अगस्त की शाम को सात बज के चवालीस मिनट, और शतभिषा नक्षत्र है तो भी अच्छा है। अब चलते हैं हम आगे। पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र, ये देवगुरु बृहस्पति का है, आठवां नक्षत्र बन रहा है। आठ, सात और छह ये पैरों पर हैं, छह सात आठ ये पैरों पर भ्रमण है, पैरों पर अच्छा नहीं होता, झगड़ा फसाद होता है यहाँ पर। तो पूर्वा भाद्रपद देवगुरु बृहस्पति का ये आठवां बन रही है तारा, तो तारा ठीक है। उत्तराषाढ़ा जो नक्षत्र है ये शनि का है, ये सातवां बन रहा है, सातवां बद होता है, झगड़ा फसाद और बद होना, झगड़े फसाद में मारपीट होना, मृत्यु तुल कष्ट हो जाना, तो ये भी बड़ा खराब है। और रेवती नक्षत्र छठा पड़ रहा है जो सत्ताईसवां नक्षत्र है, और तारा भी छठी पड़ रही है, वो अच्छा है। तो इसका मतलब तीन नक्षत्र नक्षत्रों के राजा श्रवण, धनिष्ठा और शतभिषा, और तीन नक्षत्र परेशानी में है, मूला है, उत्तराषाढ़ा है और साथ में उत्तरा भाद्रपद। ये तीन नक्षत्र कहीं ना कहीं परेशानी में रहने वाले हैं। केतु का नक्षत्र है, एक सूर्य का नक्षत्र है और एक है शनि का नक्षत्र। तीन नक्षत्रों पर कष्ट, तीन नक्षत्र नक्षत्रों के राजा और बचे तीन नक्षत्र मध्यम। ये आपका एक फलादेश की प्रक्रिया है। आप भी अगर अपने नक्षत्रों के बारे में, अपनी राशि फल के बारे में जानना चाहते हो, Vastu विजिट के बारे में जानना चाहते हो, Vastu विजिट कराना चाहते हो, तो Appointment लेकर के आप मुझे मिल सकते हैं। अब मैं आपसे हाथ लेता हूँ, नमस्कार, और मैं आपको अपना पता देता हूँ, इस पते पर आप संपर्क कर सकते हैं।
हमारा Delhi का पता है Maharsihi Parashar Jyotish Vidhyalaya, C nine Mahindra Park, Pankha Road, near Janakpuri C one bus stand, New Delhi five nine. हमारा Delhi का नंबर है nine eight triple one double four one five six, nine two one double two nine six zero nine zero. हमारा मुंबई का नंबर है nine eight two zero double one double four two nine. हमारा नोएडा का नंबर है double nine double nine eight nine six zero nine zero. हमारी ईमेल आईडी है I N at the rate astro hub world dot com. हमारी वेबसाइट है W W dot doctor H S Rawat dot com. Appointment लेने के लिए संपर्क करें nine eight triple one double four one five six. धन्यवाद।